हाई गाईज वोलकम बैक टूब यूट्प चैनल और आजकी वीडियो में आप लोगों को दिखाऊं कि थेट सारे डिया वाई राखी तो चलिए देखते हैं इस फ्लार बाली राखी को कैसे बनाते हैं पूरा बनाने के बाद इसके एंड्स को हमें कहची से काट लेना है फिर हमें कार्डबोर लेना है कोई भी कलर पेपर अपलो उसे ऐसे फ्लार्स के जैसे सेप में कट कर लो फिर उसके ऊपर मैं ये गोल्डन शीट ऐसे कट करके लगा रही हूँ और मैं इसको उस कार्डबोर में ऐसे चिपका लोगी दिन हमारी ये फ्लार्स रेडी है इसके बीच में मैं एक वाइट पेपर चिपकाऊंगी उसके ऊपर एक रिंग लगाऊंगी मैं और इसमें एक पिंक स्टोन लगा दूँगी और उसका रिबिन हमें इस तरीके से चिपक कुछ पड उसको हमें कलर में डिप करना है दो같ब साइट से फिर डिप करने के बाद उसे सूखने के बाद हमें इसे कैंची से कट कर लेना है दें हमें एक काट्बोर्ड लेना है और उस काट्बोर्ड के उपर गलु से हमें सारे record ऐसे पेस्ट करना है फिर उसके बीच पे हमें एक मिरर लगाना है फिर आप कोई भी पॉल से इसे डेकोरेट कर सकते हो रिबन बनाले के लिए हमें चाहिए एक धागा उसको पहले जैसे तरीके से हमें इस राकी में पेस्ट करना है और उसमें कुछ मोतिया डाल देना है यह राकी रेडी है यह बाली राकी बनाना तो बहुत ऐजी है इसको बनान लिखने हमें चाहिए एक धागा उसमें हमें पॉल गोल्डिन पॉल कुछ भी आपको ऐसे लगाना है आपके पास जो بھی ही दिन यह राकी रेडी है बहुत ही सिंपल है ये राखी तो जरूर बनाना इसे ये बाली राखी तो बहुत एक्सपेंसिब दिखता है लेकिन इसको बनाना उतना ही आसान है चलिए देखते इसको कैसे बनाया ये बाली राखी बनाने के लिए हमें चाहिए एक लेस उसको ऐसे सुई में डालना है दिन हमें एक फ्लार बना लेना है फिर हमें एक कार्डबोर्ड लेना है उसके उपर ये बाली लेस हमें चिपकाना है फिर उसको राउंड शेप पे ऐसे कट करना है दिन आप कुछ भी देखे आप इसको डेकुरेट कर सकते हो जैसे कि मैंने किया है स्टोन पर्ल ये सारी लगा के दिन ये डेडी है फिर इसके पीछे हम रिबन लगाएंगे उस रिबन में हमने जो वो फ्लार बनाया था ना ये लगा देंगे दिन हमारी राखी बन गई तो वाइस अगर आपको मेरी ये DIY राखी अच्छे लगे तो प्ल आपको सबस्क्राइब करना तो में तेह हम से नेक्स वीडियो में बाइबाएंगे